हेलो फ्रेंड्स, सीरियल Na Umr ki seema ho में एक बार फिर से देव के ऑफ़िस में होने वाली है kanika की वापसी। विधि के साथ kanika ने जो किया था उसके बाद देव को उस पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ गया था और उसने उसे ऑफ़िस से निकाल दिया था। लेकिन उसके बाद kanika को रियलाइज हुआ कि उसने जो कुछ भी किया वो बिल्कुल ही गलत था। इसके साथ ही साथ विधि का सॉफ्ट बिहेवियर भी kanika को पूरी तरीके से बदल देता है। लेकिन दोस्तों, कहानी में आने वाला है एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट। दोस्तों, जैसे ही kanika को पता चलता है कि कंपनी बहुत ही बड़े क्राइसिस से गुजर रही है तो वो अपने पति की तरह अपने पैसों को लेकर भागने की बजाय वो इस सिचुएशन को टैकल करने की कोशिश करती है। और दोस्तों, यहीं पर होने वाला है kanika की स्टोरी में थोड़ा सा चेंज। kanika जो प्रेजेंटेशन बनाकर अर्जुन को भेजती है, उसकी हेल्प से अभिमन्यु बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का भरोसा जीतने में कामयाब हो जाता है। तो दोस्तों, हो सकता है कि यही वो वजह है जिसकी वजह से देव kanika को दोबारा ऑफिस में आने की परमिशन दे देगा। लेकिन दोस्तों, वजह चाहे जो भी हो, आप जल्दी kanika को ऑफिस में एक बार फिर से देख पाएंगे। लेकिन दोस्तों, इस बार kanika का अंदाज थोड़ा अलग ही होगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि kanika वास्तव में बदल गई है या फिर यहाँ पर भी कहानी में कोई नया ट्विस्ट है?